दुनिया भर में कोरोना वाइरस महामारी का रूप ले चुका है इसकी चपेट में भारत भी है इसको लेकर के इसे बचाओ को लेकर के कोरोना वाइरस से बचाओ को लेकर के परधान मंतरी नरिंद्र मोदी ने जनता कैरफ्यू का आहवान किया था और जनता कैरफ्यू का जो परदान मंतरी ने आहवान किया इसके बाद सभी पार्टी के लोगों ने परदान मंतरी का समर्थन किया और इस वक्त हम मौझूद हैं भागलपूर के खलीपा बाग चौक पर और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जनता कैरफ्यू का जो पी-म ने आहवान किया है उसका समर यहां है खलीपा बाग चौरा है इसका भागलपूर में विसेस महत्व है यहां से महज कुछ ही दूरी की मीटर पर भागलपूर का रेलवे स्टेसन चौक है अमूमन जो यह इलाका होता है काफी भीड़ वाला अस्थान है यहां काफी संख्या में जो है तो जहां मौल हैं दुकाने हैं और सबसे बड़ा मार्केट कहा जाए तो शा मार्केट है भागलपूर का और यह जो आप देख सकते हैं कि एक भी दुकाने अब तक यहां पर नहीं खुली हुई है पूरा सन्नाटा पसरा हुआ है पूरे पूरा जो इलाका है जो पूरा चौक है उस पर सन्ना बार की मार्केट लगता था मार्केट लगता था हर परती एक रभी बार को मार्केट लगा जाता था और यहां जो है तो लोग आते थे खरीदारी करने के लिए और भीड उम्ली रहती थी लेकिन आज की जो आप तस्वीर देख रहे हैं हम जो आपको तस्वीर दिखा रहे ह एक भी लोग नहीं है यहाँ पर और खुले मन से सभी लोगों ने जनता कर्फू का अहवान क्या है और कोरोना वाइरस को देश से बचाओ के लिए साबधानी बरती है हाला कि नगर निगम परशासन के द्वारा जिला परशासन के द्वारा भी इसको ले करके काफी जागरुक नात मंदिर समिती हो गुरुद्वारा परवंधन समिती हो और जो भागलपूर का खान का आलिया शैवाजिया है उसके सज्जादा नसी ने भी भागलपूर में जो जनता कर्फू लगाया गया है उसमें सभी लोगों को अपने घर में रहने की अपिल की थी और जो इस वक् पर यहां से कुछ ही दूरी पर खान का पील दमडिया के सज्जादा निशी रहते हैं उन्होंने भी आम लोगों से सुक्रवार के दिन मस्धिदों में बिभिन जगों पर अपिल की थी कि आप जो जनता कैर्फू लगाया गया है जो देश के परधान मंतरी ने जनता कैर्फ जो संगठन है जो खान का है उनकी तरफ से अपील की गई और इस अपील का लोगों ने अनुपालन किया है और आप देख सकते हैं कि एक भी गाणिया अब तक यहां पर सड़क पर नजर नहीं आ रही है पूरे भागलपूर का लगभग यही पूरे भागलपूर की बाजार है पूरे बाजार में सननाटा पसरा हुआ है और सारी दुकाने भागलपूर की बंध है हाला कि परशासन की और से आवेसक सेवाओं को बाधित नहीं क्या गया है जो मीडिया कर्मी है वो सड़क पर आ रहे हैं और जो आवेसक सेवाओं जैसे मेडीकल है दूद की दुकाने हैं जो कुछ इस्टोर है किराना इस्टोर है उन सब को छूट दी गई है और परशासन के द्वारा भी अपील की गई थी कि ये स्वेच्छा से लोग इसका पालन करेंगे और भागलपूर में जो इसका असर देख रहा है वो काफी सकारात्मक असर दिख रहा है कि लोगों ने खुद स्वेच्छा से इसका अनुपालन किया है जनता केरफ्यू का अनुपालन किया है और जो पूरा भागलपूर का इलाका है आप हम एक बार फिर से अपने कैमेरामेन को चाहेंगे कि वो आपको तस्वीर दिखाए पूरे खलीपा बाग चौराहे से कि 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 तरीके से सन्नाटा पस रहा है और लोग अपने घर में ही करोना वाइरस से बचाओ के तरीके ढून रहे हैं अपने घर से नहीं निकले हैं एक भी दुखाने भागलपूर की नहीं खुली है और जो करोना वाइरस है उसके संकर्मन को रोकने के लिए लोग एक दूसरे से प्रधान मंतरी दुआरा जो अपील की गई है जो बाते बताए गई है उसका लोग अनुपालन कर रहे हैं और भागलपूर में अगर भागलपूर की बात करें तो भागलपूर के बिभीन चौंक चराहों की लगभग ऐसी ही इस्तिति है भागलपूर के दूसरे अस्थान से भागलपूर के दूसरे चौंक चराहों की क्या इस्तिति है इसको लेकर के हमारे सहयोगी आपको विभीन चौंक चराहे से तस्वीर दिखाएंगे और चलिए अब हम आपको सीधे लिए चलते हैं भागलपूर के इस्ट्रेशन चौंक पर जहां हमारे सहयोगी रभी संकर अगलपूर